जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार में। दोस्तों आज की सीरीज के अंदर राजस्थान की जीके की जो सीरीज है, इस सीरीज में आज अपन शुरुआत कर रहे हैं राजस्थान जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। देखिए पहला प्रश्न है कि पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि पहला प्रश्न बोल रहा है कि राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी को कब घोषित किया गया था। यानी अपन को इतना पता है राजस्थान का राज्य वृक्ष क्या है, खेजड़ी है। इसको राज्य वृक्ष का दर्जा कब मिला था? ऑप्शन पहला है उन्नीस सौ इक्यासी, दूसरा तिरासी, तीसरा अट्ठासी और चौथा उन्नीस सौ इक्यानवे। तो याद रखना है इस राजस्थान के राज्य वृक्ष खेजड़ी का दर्जा जो राजकीय वृक्ष का दर्जा मिला था उन्नीस सौ तिरासी के अंदर। उसके बाद में थोड़ी सी बात इसके बारे में याद रखनी है अपने को। याद रखना क्या है कि इस पर जो है उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर, उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर खेजड़ी वृक्ष पे साठ पैसे का डाक टिकट जारी किया गया था। कितने पैसे का? साठ पैसे का डाक टिकट जारी किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है कि राजस्थान के राजकीय पुष्प रोहिड़ा के पुष्प का रंग कैसा है? यानी राजस्थान का राजकीय पुष्प कौन सा है? रोहिड़ा का पुष्प। इस पे इस पुष्प का रंग कैसा है? तो, तो पहला ऑप्शन है लाल रंग, दूसरा गुलाबी है, तीसरा हरा है और चौथा केसरिया है। राजस्थान का राजकीय पुष्प रोहिड़ा का पुष्प है, इसका रंग कैसा है? तो इसका रंग आपको बताना है, इसका रंग है केसरिया। कौन सा रंग है? केसरिया रंग है। इसका राजकीय पुष्प का दर्जा कब मिला था? तो आप बताओगे इसका राजकीय पुष्प का दर्जा है उन्नीस सौ तिरासी में दिया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न बोल रहा है राजस्थान का राजकीय खेल कौन सा है? राजकीय खेल कौन सा है? हॉकी है, क्रिकेट है, फुटबॉल है और चौथा ऑप्शन है बास्केटबॉल। तो राजस्थान का राजकीय खेल कौन सा है? बास्केटबॉल। और उन्नीस सौ अड़तालीस में इसको राजकीय खेल का दर्जा दिया गया था। अगला प्रश्न है राजस्थान का राजकीय कवि कौन है? राजस्थान के राजकीय कवि कौन है? ऑप्शन नंबर एक है सूर्यमल मिश्रण, दूसरा है कन्हैयालाल सेठिया, तीसरा है कर्नल जेम्स टॉड और चौथा है सामल दास। तो आपको बताना है राजस्थान के राजकीय कवि कौन है? सूर्यमल मिश्रण है ऑप्शन नंबर एक। और इनका जो वास्तविक नाम है वो नाम है सूरजमल। क्या नाम है? सूरजमल। कई बार वास्तविक नाम पूछ लेते हैं तो आप बताओगे राजकीय कवि का वास्तविक नाम है सूरजमल। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सुमेलित का क्वेश्चन है, इतना अच्छा क्वेश्चन है। देखिए पहला है ऑप्शन है कि वानस्पतिक नाम है, दूसरा क्या है पहला वानस्पतिक नाम है, दूसरा है पुराण, तीसरा है ग्रामीण भाषा और चौथा है बंगाली। वानस्पतिक नाम के सामने समी लिखा है, पुराण के सामने प्रोसेपिस सिनेरेरिया लिखा है, ग्रामीण भाषा के सामने सायगाछ लिखा है और बंगाली के सामने जांटी लिखा है। तो अपने को इसमें थोड़ा सा अपने अगर पहले से अपन बात करी थी राजस्थान का राजकीय वृक्ष खेजड़ी के बारे में, इसका मतलब ये हुआ कि राज खेजड़ी के बारे में तमाम अपने को जानकारी रहेगी तो ये क्वेश्चन अपन अपना आप ही कर पाएंगे। वानस्पतिक नाम, तो इसमें वानस्पतिक नाम कौन सा दिख रहा है? प्रोसेपिस सिनेरेरिया। तो प्रोसेपिस सिनेरेरिया वानस्पतिक नाम किसका है? खेजड़ी का है। तो पहला ऑप्शन मिल जाएगा अपना, ए मिल जाएगा ऑप्शन नंबर दो से, ठीक है। तो वानस्पतिक नाम है प्रोसेपिस सिनेरेरिया और इतना से मैं आपको लिख देता हूं, ये जो जानकारी दे रहा है अपने खेजड़ी वृक्ष के बारे में जानकारी दे रहा है। दूसरा है पुराण, कि खेजड़ी को पुराण में क्या कहा जाता है? तो पुराणों में क्या कहा जाता है? समी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? समी कहा जाता है। तीसरा ऑप्शन है ग्रामीण भाषा, इनको ग्रामीण में क्या कहते हैं? तो ग्रामीण भाषा में इसको कहते हैं जाटी। क्या बोलते हैं? जाटी बोलते हैं। तीसरा बंगाली, बंगाली में से क्या बोलते हैं? साईगाछ कहते हैं। यानी राजस्थान का राजीव वृक्ष खेजड़ी है, उसको ग्रामीण भाषा में जाटी कहते हैं, इसको बंगाली में साईगाछ कहते हैं। इसका वानस्पतिक नाम है प्रोसेपिस सिनेरेरिया है और इसको पुराणों में, ग्रंथों में, धार्मिक ग्रंथों में से समी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर पहला में हो गया दूसरा, दूसरा में हो गया पहला और तीसरे में हो गया चौथा और चौथा में हो गया तीसरा। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को तो समेत असत्य कौन सा है वो अपने को छांटना है। पहला है खेजड़ी की पत्तियों से, खेजड़ी के बारे में है, अच्छा क्वेश्चन है। खेजड़ी के बारे में तमाम जानकारियां दे रहे हैं कि खेजड़ी की पत्तियों से लूम नामक चारे की प्राप्ति होती है। सही बात है कि जो खेजड़ी होती है उसके जो आ, पत्ते लगते हैं ना, उनसे उनको हम लूम बोलते हैं, जो जानवरों के खाने के काम आता है। खेजड़ी के कच्चे फल सांगरी कहलाते हैं। खेजड़ी के जो फल लगते हैं ना, वो कच्चे फल होते हैं, वो सांगरी कहलाता है और पकने के बाद उनको खोखा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खोखा कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद में था ना, खेजड़ी वर्तमान में अखोड़ा नामक रोग से ग्रसित है। पहले बताया था कि खेजड़ी जो है वो वर्तमान अखोड़ा नामक बीमारी से ग्रसित है। ऑपरेशन खेजड़ चलाया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसमें उनको बचाव के लिए, ठीक है। इसके बाद में खेजड़ी पूरी राजस्थान में पाई जाती है क्या? तो ऑप्शन पहला है पत्तियां लूम नामक जो है वो चारे की प्राप्ति होती है, सही बात है। दूसरा खेजड़ी के कच्चे फल को सांगरी कहते हैं, सही बात है। तीसरा है बखोड़ा नामक बीमारी से ग्रसित है खेजड़ी, सही बात है। चौथा है पूरी राजस्थान में पाई जाती है, लेकिन ये गलत है क्योंकि जो खेजड़ी है वो अपने कहाँ पाई जाती है? पश्चिमी राजस्थान में। कहाँ पाई जाती है? पश्चिमी राजस्थान में खेजड़ी वृक्ष ज्यादा पाई जाती है। थार के मरुस्थल में ज्यादा पाई जाती है। सर्वाधिक कौन से जिले में पाई जाती है? तो नागौर जिले में पाई जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को ध्यान से पढ़िए, उपयुक्त में सही कथन का चयन करना है। किसका करना है? सही कथन का चयन करना है।
ऊंट को, किसको? ऊंट को पशुधन की श्रेणी में राज्य पशु का दर्जा 2014 में दिया गया था। सही बात है, ऊंट एक राज्य पशुधन की श्रेणी के अंदर है, राज्य पशु का दर्जा गया था उन्नीस सौ सॉरी दो हजार चौदह के अंदर। ऊंट का वैज्ञानिक नाम कैमेलिस ड्रोमेरियस, ऊंट का वैज्ञानिक नाम है कैमेलिस ड्रोमेटेरियस, ठीक है। इसके बाद में ऊंट के बच्चे को पाकट, ऊंट के बच्चे को क्या कहते हैं? पाकट, और वृद्ध ऊंट को तोड़िया कहा जाता है, ठीक है। चौथा है ऊंट की पीठ पर कसी जाने वाली काठी पिलान कहलाती है। ऊंट के ऊपर जो रखी जाती है लकड़ी की बैठने के लिए, उसको पिलान कहते हैं। तो पहली बात है राज्य की जो पशु राज्य पशु का दर्जा 2014 में दिया गया था, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है वैज्ञानिक नाम कैमेलिस ड्रोमेडेरियस, सही बात है। तीसरा है ऊंट के बच्चे को पाकट, नहीं, ऊंट के बच्चे को कहा जाता है टोकड़िया। क्या कहा जाता है? टोकड़िया, टोकड़िया या इसको कहते हैं तोड़िया। क्या कहते हैं? तोड़िया या टोकड़िया। ऑप्शन नंबर चार है पीठ पर कसी जाने वाली काठी पिलान, ये बात सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, सही कथन को चयन करना है। पूर्व का पेरिस जयपुर को कहा जाता है, पूर्व का वेनिस उदयपुर को कहा जाता है, मरुस्थल का प्रवेश द्वार जैसलमेर को कहा जाता है, और अगला है राजपूताना की कुंजी अजमेर को कहा जाता है। पहला ऑप्शन है पूर्व का पेरिस जयपुर को कहा जाता है, सही बात है। दूसरा है पूर्व का वेनिस उदयपुर को कहा जाता है, सही बात है। तीसरा है मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? जोधपुर को कहा जाता है। मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसको कहा जाता है? जोधपुर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, अगला है सही कथन का चयन करना है, कौन कौन से सही है। अगला क्वेश्चन कह रहा है अजमेर का शुभंकर खड़मोर है, अलवर का शुभंकर जलपीवी है, बारा का शुभंकर मगर है और बाड़मेर का शुभंकर मरु तोमड़ी है। इसके अंदर आपको बताना है कि इस प्रतीक चिन्ह बता रहे हैं कि अजमेर का शुभंकर क्या खड़मोर है, सही बात है। दूसरा अलवर का शुभंकर क्या है, तो अब अलवर का शुभंकर है वो है सांबर, क्या है? सांबर है। और जो जलपीवी है ये किसका शुभंकर है? बांसवाड़ा का। किसका है? बांसवाड़ा का शुभंकर क्या है? जलपीवी है। अगला है बारा का शुभंकर मगर है और बाड़मेर का शुभंकर मरु लोमड़ी है। अगला प्रश्न है, फिर अपने को आ, सही कथन का चयन करना कौन कौन से सही है। भरतपुर का शुभंकर शुभंकर मोर है, बीकानेर का शुभंकर बड़तित्तर है, बूंदी का शुभंकर सुरखाब है और चित्तौड़गढ़ का शुभंकर क्या है? चौसिंगा है। ऑप्शन में पहला है कि भरतपुर का शुभंकर है मोर है, लेकिन याद रखना जो मोर शुभंकर है वो किसका है? भीलवाड़ा का है।
भीलवाड़ा का शुभंकर क्या है? मोर है। और भरतपुर का शुभंकर क्या बताओगे? सारस। भरतपुर का शुभंकर क्या हो जाएगा? सारस हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फिर सही कथन का चयन करना है। झुंझुनू की स्थापना किस किसने की थी? मोहम्मद शाह ने की थी। दूसरा है करौली की स्थापना किसने की थी? प्रताप सिंह ने। तीसरा सीकर की स्थापना किसने की थी? शिव सिंह ने। और चौथा है झालावाड़ की स्थापना किसने की थी? जालिम सिंह ने। अपने को सही कथन के यानी इसमें से गलत कौन सा है वो चूज करना है। पहला सही है, झुंझुनू की स्थापना मोहम्मद शाह ने की थी। दूसरा है करौली की स्थापना किसने की थी? तो आप बताओ करौली की स्थापना की थी अर्जुन देव ने। किसने की थी? अर्जुन देव ने करौली की स्थापना करी थी। और प्रताप सिंह ने जो है किसकी स्थापना करी थी? अलवर की स्थापना करी थी। बाकी सीकर की स्थापना शिव सिंह ने की थी और झालावाड़ की स्थापना जालिम सिंह ने की थी। अगला प्रश्न है, सही कथन का चयन करना है। जोलीवुड, जोलीवुड अजमेर को कहा जाता है, किलों का शहर जोधपुर को कहा जाता है, आइलैंड ऑफ ग्लोरी जयपुर को कहा जाता है, पन्ना नगरी या रत्न नगरी जयपुर को कहा जाता है। बिल्कुल राइट है। पहला है जॉलीवुड, जॉलीवुड अजमेर को नहीं कह के जॉलीवुड कहा जाता है जयपुर को। जॉलीवुड किसको कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है। किलों का शहर जोधपुर को कहा जाता है, आइलैंड ऑफ ग्लोरी जयपुर को कहा जाता है, पन्ना नगरी या रत्न नगरी भी किसको कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर अपना सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्न कथनों को पढ़िए और ध्यान से इसका उपयुक्त में सही कथन का चयन करना है। राजस्थान का ताजमहल किसको? दिलवाड़ा का जैन मंदिर। राजस्थान का दूसरा ताजमहल अबलीमणि का महल। रेगिस्तान का ताजमहल बटाटू का कुआं। थार का गड़ा चंदन नलकूप। थार का गड़ा क्या है? चंदन नलकूप। देखना है। पहला है थार, राजस्थान का ताजमहल। राजस्थान का ताजमहल दिलवाड़ा के जैन मंदिर को नहीं कह के किसको कहते हैं? जसवंत थड़ा को। किसको कहते हैं? जसवंत थड़ा को। राजस्थान का ताजमहल किसको कहा जाता है? जसवंत थड़ा को। लेकिन यहाँ एक बात याद रखनी है, राजस्थान का ताजमहल जसवंत थड़ा को कहा जाता है, जोधपुर में जसवंत सिंह ने बनवाया था। दिलवाड़ा के जैन मंदिर के बारे में राजस्थान के इतिहासकार कर्नल जेम्स टोड ने राज, ताजमहल की तुलना जो किससे की थी? दिलवाड़ा के जैन मंदिर से की थी। तो ऑप्शन नंबर पहला है, इसके अंदर अपने को यह याद रखना है जसवंत थड़ा को कहा जाता है। दूसरा राजस्थान का दूसरा ताजमहल अबलीमणि का महल कहलाता है। रेगिस्तान का ताजमहल बटाडू का कुआं और थार का गड़ा चंदन नलकूप। तो अपना ऑप्शन नंबर सी इसके अंदर राइट हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित ध्यान से पढ़िए, उपयुक्त में सही कथन का चयन कीजिए। एक कथन वाले क्वेश्चन है, एक के अंदर अपने को चार चार क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, सांप्रदायिक सद्भावना का संगम अजमेर को कहा जाता है।
गुलाबों की नगरी जयपुर को कहा जाता है, अंडों की टोकरी अजमेर को कहा जाता है, भारत का मक्का अजमेर को कहा जाता है। पहला है कि सांप्रदायिक सद्भावना की नगरी अजमेर को कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है, अजमेर को सांप्रदायिक सद्भावना की नगरी कहा जाता है। दूसरा है गुलाबों की नगरी जयपुर को कहा जाता है, गुलाबों की नगरी जयपुर कहा जाता है, लेकिन याद रखना गुलाबों की नगरी अजमेर को सॉरी जयपुर को नहीं, पुष्कर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? पुष्कर को कहा जाता है। गुलाबी नगरी जयपुर को कहा जाता है, याद रखना इसको कि गुलाबों की नगरी पुष्कर को कहा जाता है और गुलाबी नगरी जयपुर को कहा जाता है। अंडों की नगरी, अंडों की टोकरी अजमेर को कहा जाता है, सही बात है। और भारत का मक्का अजमेर को कहा जाता है, ये बात भी सही है। तो ऑप्शन नंबर अपना दूसरा गलत है, तो अपना ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, एक तीन और चार अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला है निम्न कथनों को चयन करना, सही उत्तर का चयन करना है। चंबल नगरी चित्तौड़ को कहा जाता है, चंबल नगरी किसको कहा जाता है? चित्तौड़ को कहा जाता है। दूसरा है राजस्थान का केंद्र अजमेर को कहा जाता है, राजस्थान का नाका <clears throat> अजमेर को कहा जाता है, मक्का कहा जाता है ना। तीसरा है राजस्थान का हरिद्वार पुष्कर को कहा जाता है। पहला है चंबल नगरी चित्तौड़ कहा जाता है, याद रखना है चंबल नगरी चित्तौड़ को नहीं, कोटा को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? कोटा को कहा जाता है। राजस्थान का केंद्र अजमेर को कहा जाता है, सही बात है। राजस्थान का मक्का अजमेर को कहा जाता है और राजस्थान का हरिद्वार पुष्कर को कहा जाता है, ये बात भी सही है। दूसरा आ, पहला ऑप्शन अपना गलत है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला है फिर अपने को सही क्वेश्चन का चयन करना है। तीर्थों का मामा पुष्कर को कहा जाता है, तीर्थों का भांजा मचकुंड को कहा जाता है, तीर्थों की नानी देवयानी को कहा जाता है, तीर्थराज किसको कहा जाता है? अजमेर। पहला कह रहा है तीर्थों का मामा पुष्कर को कहा जाता है, सही बात है, पुष्कर अजमेर को तीर्थों का मामा कहा जाता है। तीर्थों का भांजा मचकुंड धौलपुर को कहा जाता है, सही बात है। तीसरा तीर्थों की नानी देवयानी सांभर जयपुर को कहा जाता है, सही बात है। और चौथा है तीर्थराज अजमेर, ये अपनों को याद रखना है, अजमेर नहीं है, तीर्थराज किसको कहा जाता है? पुष्कर को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर अपना हो जाएगा इसके अंदर एक दो तीन, एक दो तीन, ऑप्शन नंबर ए अपना राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला है कोकण तीर्थ पुष्कर को, अगला प्रश्न उसमें सही कथन का चयन करना है। कोकण तीर्थ पुष्कर को कहा जाता है, लिविंग फोर्ट प्रथम सोनार किले को कहा जाता है, आदिवासियों का देश, आदिवासियों का देश बांसवाड़ा को कहा जाता है, सौ द्वीपों का शहर बांसवाड़ा को कहा जाता है। पहला है कोकण तीर्थ पुष्कर को कहा जाता है, सही बात है। लिविंग फोर्ट प्रथम सोनार को कहा जाता है, नहीं, लिविंग फोर्ट प्रथम चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? चित्तौड़गढ़ को लिविंग फोर्ट प्रथम कहा जाता है। और लिविंग फोर्ट सेकंड कौन सा है? सोनार किला जैसलमेर वाला। आदिवासियों का देश बांसवाड़ा कहा जाता है, सही बात है। सौ द्वीपों का शहर बांसवाड़ा कहा जाता है, ये बात भी सही है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना थोड़ा गलत हो जाएगा, बाकी आपने राइट आंसर है। सही कौन कौन से हैं?
एक तीन चार, एक तीन, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सही कथन का चयन करना है। राजस्थान की धातु नगरी नागौर को कहा जाता है, औजारों की नगरी नागौर कहलाता है, बागों के मान रणथंभौर को कहा जाता है और जागीरी किलों का सिरमौर कुचामन को कहा जाता है। पहला है राजस्थान की धातु नगरी, राजस्थान की धातु नगरी औजारों की नगरी नागौर को कहा जाता है। बागों की मांद, बागों की मांद रणथंभौर को नहीं कहा जाता है, सरिस्का को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? सरिस्का को बागों की मांद कहा जाता है, जहां पर बाघ सर्वाधिक संख्या में पाए जाते हैं। ये कहां पड़ता है? अलवर के अंदर। जागीरी किलों का सिरमौर कुचामन किले को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन अपना गलत है, बाकी सही है, एक दो और चार, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, फिर सुमेलित करना है, सही कथन चयन करना है। मेवाड़ का हरिद्वार मातृकुंडिया को कहा जाता है, मारवाड़ का हरिद्वार रामदेव जी का मेला कहता है। रामदेव जी का मेला है जो मारवाड़ का महाकुंभ कहलाता है। वास्तव में खूब सा लाखों की संख्या में यहाँ पे लोग आते हैं, इसलिए मारवाड़ का कुंभ कहलाता है। मत्स्य प्रदेश का कुंभ कैला देवी को कहा जाता है, मत्स्य प्रदेश का कुंभ कैला देवी को कहा जाता है। तो यहाँ याद रखना है कैला देवी का मंदिर करौली के अंदर, ठीक है, तो वहां पे इनका मेला लगता है। तो अपना मत्स्य प्रदेश का कुंभ किसको कहेंगे? सरिस्का को। कहाँ पे? सरिस्का, जहां पे भरतहरि का मेला लगता है। कहाँ पे? सरिस्का के अंदर भरतहरि का मेला लगता है। तो मत्स्य प्रदेश का कुंभ किसको कहेंगे? भरतहरि का मेला सरिस्का। और हाड़ौती का कुंभ सीताबाड़ी मेला को <clears throat> सीताबाड़ी मेला को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन अपना गलत है, बाकी राइट आंसर है, एक दो और चार। अगला है, फिर सत्य कथन का चयन करना है। राजस्थान की प्रथम मस्जिद अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर के अंदर है। राजस्थान की प्रथम डेयरी अमूल डेयरी, तो याद रखना यहाँ पे राजस्थान की प्रथम डेयरी अमूल डेयरी नहीं है, अजमेर की पद्मा डेयरी है। कौन सी डेयरी है? पद्मा डेयरी है, अजमेर की पद्मा डेयरी है, वो राजस्थान की प्रथम डेयरी है। अगला, राजस्थान का प्रथम आदर्श लवण पार्क नावा के अंदर है, सही है। राजस्थान का पहला पक्षी चिकित्सालय जोहरी बाजार जयपुर के अंदर है, ये बात सही है। ऑप्शन नंबर दो अपना गलत है, बाकी सही है। एक तीन और चार, ऑप्शन नंबर डी। राजस्थान के प्रथम मस्जिद ढाई दिन का झोपड़ा, राजस्थान की प्रथम डेयरी पद्मा डेयरी अजमेर, राजस्थान का प्रथम आदर्श लवण पार्क नावा और राजस्थान का पहला पशु पक्षी चिकित्सालय वो कहाँ है? जोहरी बाजार जयपुर के अंदर। अगला फिर सत्य कथन का चयन करना है। सबसे बड़ी कृषि फार्म सूरतगढ़ में है, सही बात है। सबसे बड़ी आंवला मंडी चोमू के अंदर है। सबसे बड़ी दुग्ध डेयरी पद्मा डेयरी नहीं है, ये अपने सांचौर की है, नंगवाड़ा सांचौर के अंदर ये जो है वो राजस्थान की सबसे बड़ी डेयरी है। सबसे बड़ा घंटाघर निहाल टावर धौलपुर के अंदर है। ऑप्शन नंबर तीन गलत है अपने, बाकी सही ऑप्शन नंबर बी। तो ये थे अपने आज के महत्वपूर्ण प्रश्न जिनके बारे में अपने चर्चा करी, जिनके बारे में अपने डिस्कस किया था। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं राजस्थान के राज्य वृक्ष खेजड़ी के बारे में। इसके बारे में राजस्थान का राज्य वृक्ष का है खेजड़ी है। इस खेजड़ी के बारे में थोड़ी सी अपन को चर्चा कर लेते हैं, ठीक है।
राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी को दर्जा दिया था उन्नीस सौ तिरासी के अंदर। फिर इस पे साठ पैसे का डाक टिकट जारी हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर, ठीक है। इसके बाद में ये बखोड़ा नामक बीमारी से ग्रसित है, इसलिए इस पे एक ऑपरेशन चलाया गया उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर। उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन खेजड़ा। क्या नाम है? ऑपरेशन खेजड़ा नामक एक ऑपरेशन चलाया गया इनको बचाने के लिए। फिर अपन याद रखना इसको ग्रामीण भाषा में क्या कहता है, इसको धार्मिक ग्रंथ में, ग्रंथों में इसको समी कहा जाता है। इसको ग्रामीण भाषा में, ग्रामीण भाषा में इसको झांटी कहा जाता है या सिमलो कहा जाता है राजस्थानी के अंदर, ठीक है। तो राजस्थान का इसके बाद में मैं ये चीजें बता दी थी, इंपॉर्टेंट बात मैं बताना हूँ, इसकी पूजा कब होती है? इसकी पूजा होती है एक तो दशहरे के ऊपर, दशहरे के ऊपर इसकी पूजा होती है, और कृष्ण जन्माष्टमी भी इसकी पूजा होती है। कृष्ण जन्माष्टमी और दशहरे के ऊपर राजस्थान के राज्य वृक्ष खेजड़ी की पूजा होती है। तो राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी जो है वो बहुत महत्वपूर्ण, इसको थार का कल्पवृक्ष कहते हैं, सुनहरा वृक्ष कहते हैं, इसको अपन राजस्थान की शान कहते हैं, बखोड़ा नामक बीमारी से ग्रसित है। ये तमाम जो है राजस्थान के राज्य वृक्ष खेजड़ी के बारे में अपने को याद रखनी है। इस सीरीज में नई सीरीज जो कल है नए टॉपिक के साथ, आज अपने जो है प्रतीक चिन्हों के बारे में, शुभंकर के बारे में चर्चा करी। कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।